नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक छोटी सी मिस्टेक के चलते कहीं ऐसा ना हो कि आप लेखपाल के एग्ज़ाम से बाहर हो जाएं। मे बी आप ई डब्ल्यू एस से फॉर्म डालें और आपका E W S certificate count ही ना हो। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है? देखिए, आप जब यूट्यूब पे, अ, सर्च करेंगे कि ई डब्ल्यू एस लगभग कितने पुराने टाइम तक का या वर्ष तक का मान्य होगा, तो इस पर कंफर्म क्लैरिफिकेशन अभी तक शायद किसी ने दिया है, ठीक है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि देखिए, बहुत सारे लोग आपसे बोल देंगे कि तीन साल तक का वैलिड हो जाएगा, काफ़ी पुराना ना हो, दो साल का हो, ऐसा कुछ बोल देंगे। लेकिन देखिए, अच्छा, उसमें मेंशन भी नहीं किया है, UPSSSC की जो नोटिफिकेशन आया है उसमें मेंशन नहीं किया गया है। लेकिन कुछ चीज़ें अगर मेंशन नहीं की गई हैं तो ये आपको विदित होना चाहिए, ये आपके संज्ञान में होना चाहिए कि क्यों नहीं मेंशन किया गया है। देखिए, अभी ये लेटेस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इशू कब हुआ है, यहाँ पे दस एक दो हज़ार बाईस को ये इशू हुआ है, यानी कि आज अभी जब आप वीडियो देख रहे हो तो जस्ट दो दिन के पहले का ये आपका ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है, कंप्यूटर वाला नहीं है, हाथ वाला है, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर ये प्रिंटेड क्यों नहीं मिला है, क्या प्रिंटेड ही चलेगा? तो कोई ज़रूरी नहीं कि प्रिंटेड ही चलेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अभी काफ़ी सारे ज़िलों में प्रिंटेड आया ही नहीं है, ठीक है। तो आपको हैंड राइटिंग वाला ही ई डब्ल्यू एस मिलेगा, या फिर कहीं कहीं हो सकता है किसी डिस्ट्रिक्ट में, जैसे लखनऊ वगैरह में हो सकता है कि आपको प्रिंटेड मिल जाए। अब यहाँ पे देखिए, जो जानने वाली बात दोस्तों ये है, यहाँ पे देखिए साफ-साफ एक चीज़ मेंशन किया गया है कि जो आपका ये इनकम ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है, ये जो ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है ये दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए मान्य है। साफ-साफ आप यहाँ पे देखिए, दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए मान्य, ठीक है। अब देखिए, ये कानूनी कार्रवाई होती है, ये आपका इनकम सर्टिफिकेट नहीं है। आप ध्यान से मेरी बात को समझिए कि ये आपका इनकम सर्टिफिकेट नहीं है कि यहाँ पे आपको बीस हज़ार स्कॉलरशिप मिलना है, तीस हज़ार स्कॉलरशिप मिलना है, ठीक है, और नहीं मिला तो चल जाएगा। ये आपका दोस्तों आरक्षण संबंधित सर्टिफिकेट है, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट है। अगर इसमें कोई भी त्रुटि पाई गई, आपके पास बाई चांस जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है वो, वो त्रुटिपूर्ण है, ठीक है, और इसके बाद में ऐसा ना हो कि काफ़ी सारे बच्चों के पास, थाउजेंड्स बच्चों के पास लेटेस्ट अभी जस्ट दो महीने पहले का ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है और आपके पास डेढ़ साल पुराना ई डब्ल्यू एस CERTIFICATE है, आपके पास डेढ़ साल पुराना ई सर्टिफिकेट है, ठीक है। लेकिन अगर कानूनी रूप से आप देखेंगे, ठीक है, जो कि ज़्यादा, अ, महत्वपूर्ण मायने रखेगा आपके शॉर्ट लिस्टिंग में लास्ट टाइम में जब ज्वाइनिंग वगैरह होगा आपका, तो वहाँ पे अगर कानूनी तौर पर देखेंगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों इनको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा कंपेयर टू this guy, ठीक है। आप यहाँ पे समझ सकते हैं क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए मान्य। और जब भी आप जाएंगे तहसील पे बनवाने के लिए तो आप जब लेखपाल से भी पूछेंगे तो वो बोलेंगे कि भैया अभी ये जैसे जब ये जिस किसी का भी ये जो इनका EWS CERTIFICATE है, ये जब उन्होंने तहसीलदार से पूछा या फिर उन वहाँ पे जो का राजस्व अधिकारी थे उनसे पूछा इन्होंने कि सर ये कब तक मान्य होगा, तो उन्होंने कहा कि ये जस्ट दो दो महीने के लिए मान्य होगा, ठीक है, यानी कि इकतीस मार्च तक ये मान्य है, एक अप्रैल पे आपको फिर से नया बनवाना पड़ेगा। ओके, तो इन्होंने तहसीलदार ने पूछा कि भाई क्यों परेशान हो रहे हो, दो महीने बाद बनवा लेना। तो इन्होंने कहा कि भैया मेरे लेखपाल का पेपर है, मेरा ज़रूरी है, इसलिए मैं बनवा रहा हूँ। अच्छा, कितना पैसा लगा ये भी मैं आपको बता दूँ, बहुत ज़्यादा इसमें परेशान होने की बात नहीं है। ये जो है आपका साढ़े तीन सौ रुपये लगा है, ठीक है। ये सर्टिफिकेट बनवाने में मात्र और मात्र साढ़े तीन सौ रुपये लगा है। और अगर किसी तहसील पे बाई चांस कुछ ज़्यादा लग रहा है तो मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच सौ रुपये जा सकता है, ठीक है, मैक्सिमम से मैक्सिमम पाँच सौ रुपये जा सकता है। और कितने टाइम में बनेगा ये भी मैं आपको बता दूं, ये मैक्सिमम से मैक्सिमम दोस्तों पाँच से सात दिन का प्रोसीजर है। पाँच से सात दिन के अंदर ये ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है। तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि इतना बहुत बड़ा ये मैटर नहीं करता है कि आप इसको बनवा नहीं पाओगे, आपके पास टाइम नहीं है, या बहुत मतलब आपके पास तीन साल के पहले का है तो आप उसको मजबूरी है आपकी कि वही लगाना है, कुछ ऐसा नहीं है। आप आज भी अगर इसको अप्लाई करते हैं तो आपको आज डेट है आपका बारह तारीख, तो आपको ये सत्रह तारीख तक देखने को मिल जाएगा, आपके पास ये होगा, यही ओरिजिनल है। और इसके अलावा शायद आप दो साल के पहले का लगा दें, तीन साल के पहले का लगा दें, लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है कि अगर कानूनी रूप कानूनी रूप से अगर दो, दोस्तों देखेंगे आप, भल से UPSSSC की वेबसाइट में मेंशन नहीं किया गया, नोटिफिकेशन में मेंशन नहीं किया है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे जो कि आपका जो EWS CERTIFICATE है जो आप लगाए होंगे ना, उसमें भी ये डेट मेंशन किया होगा कि ये यहीं तक वैलिड है। या तो उसको आप फिर से रिन्यू करवा लीजिए, जो स्टेप है उसका अगला वो उसको आप फॉलो कर लें, या तो साफ साफ उसमें लिखा होगा कि भैया ये EWS CERTIFICATE यही टाइम तक के लिए वैलिड है। तो RISK नहीं लेना है। अगर काफ़ी सारे बच्चों ने डाल दिया है, जैसे फॉर्म किसी ने डाल दिया है तो चलो ठीक है, अब तो शायद फिर भी मैं कहूँगा आप बनवा लीजिए, ठीक है, क्योंकि जाति प्रमाण पत्र वगैरह में देख लीजिए कि आप जो चेंजेस वाला मैटर है कि आप क्या क्या चीज़ें चेंज कर सकते हो, अगर उसमें ये चीज़ चेंज हो जाए और आपने डाल दिया है तो मेरी बात मानना, आप जाके इसको अप्लाई कर दीजिए, सत्रह तारीख तक इसको ले लीजिए, जो आपका लेटेस्ट वाला है उसको लीजिए, और जब अट्ठाईस तारीख के बाद में चेंज होगा तो उसको आप ज़रूर चेंज कर देना, क्योंकि ये नौकरी का सवाल है, तीस हज़ार बीस हज़ार रुपये का सवाल नहीं है। यहाँ पे अगर कुछ भी गलत हुआ तो जो आरक्षण श्रेणी श्रेणी से आप चुने जाएंगे, आपका सिलेक्शन होगा, वो आरक्षण श्रेणी श्रेणी ही आपकी निरस्त कर दी जाएगी और आप बाहर हो जाएंगे। तो ये गलती नहीं करना है। और ये इसका फॉर्मेट है, इसीलिए मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मेट दिखा रहा हूँ, ये किसी ने बनवाया है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें ब्लर कर दी हैं ताकि उनका डिटेल आपको ना दिखने पाए। उम्मीद करता हूँ कि जिन बच्चों को ये लग रहा है कि दो साल के पहले का है, तीन साल के पहले का है, वो डाउट दूर हो गया होगा। बहुत सारे लोग कहेंगे भी कि हाँ चलो ठीक है लगा दो, लेकिन मेरा मानना है कि अगर आपके पास है फिर भी आप ज़रूर अप्लाई कर दीजिए। पाँच सौ रुपये के अंदर अगर आपका ये डॉक्यूमेंट तैयार हो जा रहा है तो क्यों इतना RISK लेना? सर जी पढ़ाई बहुत नुकसान होगा। देखो यार, सिलेक्शन तब होगा जब आपका डॉक्यूमेंट सही होगा। जब डॉक्यूमेंट ही गलत हो जाएगा तो आप कितना भी मेहनत कर लें, ठीक है, पूरे महीने, दो महीने, पाँच महीने रगड़ के पढ़ लें, लेकिन जब डॉक्यूमेंट ही गलत हो जाएगा तो आप वैसे भी बाहर हो जाएंगे। तो ये छोटी सी मिस्टेक के चलते आप पढ़ाई का बहाना ना दीजिए कि हाँ मुझे पढ़ाई करनी है इसलिए नहीं बनवा रहे, बनवाइए, ज़रूर बनवाइए, ठीक है। मिलते अगली वीडियो में। लेखपाल संबंधी जो भी अपडेट होगा, GENUINE अपडेट पाने के लिए चैनल से जुड़ जाना। मिलते अगली वीडियो में, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद।